नमस्कार, विश्व भर से आये सभी अतिधिकां, केंद्रिय केबिनेट के मेरे सहियोगी, महराष्ट गोवा के मुख्यमंत्री, उपमुख्यमंत्री, अन्य महानुभाव, देवी और सज्जनों, ग्लोबल मेरिटाइम इंडिया समीट के तीसरे संस्करण में मैं आप सभी का अभिनन्दन करता हूँ, इससे पहले जब हम 2021 में मिले थे, तब पुरी दुनिया कोरोना की अनिस्षित्ता से गीर हुई थी, कोई नहीं जानता था, कि कोरोना के बाद का विश्व कैसा होगा, लिकिन आज दुनिया में एक नया वर्ल्ड ओर्डर आकार ले रहा है, और इस बदलते हुए वर्ल्ड ओर्डर में पूरा विश्व भारत की और नई आकांग्शाओं से देख रहा है, आर्थिक संकर से घीरी दुनिया में भारत की अर्थेववस्ता लगातार मजबुत हो रही है, वो दिन दूर नहीं, जब भारत दुनिया की टॉप थ्री एकोनोमिक पावर में उसमें से एक होगा, हम सब जानते हैं कि दुनिया का मैक्सिमम ट्रेड सीरूर से ही होता है, पोस्ट कोरोना वर्ल में आज़ दुनिया को भी रिलाएबल और रेजिलियन सप्लाइचेंज की ज़रुरत है, इसलिए ग्लोबल मेरिटाइम इंडिया समीट का ये एडिक्शन बहुत महत्वपण हो गया है, साथियों, इतिहास साक्षी है कि जब भी भारत की मेरिटाइम केपबिलिटी मजबूत रही है देश और दुनिया को, इससे बहुत लाब हुआ है, इसी सोच के साथ, बीते नव दस वर्सों से, हम इस सेक्टर को ससक्त करने के लिए योजना बद्द तरीके से काम कर रहे हैं। हाली में भारत की पहल पर एक ऐसा कदम उठाया गया है, जो 21 सदी में दुनिया भर की मेरिटाइम इंडिस्ट्री के काया कलब का सामर्थ रखता है। जी 20 समीट के दौरान इंडिया, मिडल इस्ट, यूरोप, एकनॉमिक कोरिडोर पर अईतिहासिक सहमती बनी है। सैंकडो वर्स पहले सिल्क रूट ने बैश्विक व्यापार को गति दी थी। ये रूट दुनिया के कई देशों के विकास का आधार बना था। अब ये एतिहासिक कोरिडोर भी रीजिनल और ग्लोबल ट्रेड की तश्वीर बदल देगा। नेक्स जनरेशन मेगा पोर्स और इंटरनेशनल कंटेइनर ट्रांसिप्मेंट पोर्स इसका निरमान। आइलेंड डेवलोपमेंट, इनलेंड वोटर वेज, मल्टी मोडल हर्प्स का विस्तार ऐसे कई बड़े काम इस योजना के तहत किये जाने हैं। इस कोरिडोर से बिजनेस कॉस कम होगी, लोजिस्टिकल एफिशन्सी बढ़ेगी, परियावरन का नुक्षान कम होगा, और बड़ी संख्या में जॉब्स का भी निरमान होगा। इन्वेस्टर्स के पास ये एक बड़ा आउसर है कि वो भारत के साथ जुड़कर इस अभियान का हिस्सा बनें। Friends, आज का भारत अगले 25 वर्षों में विक्सित होने के लक्ष पर काम कर रहा है। हम हर सेक्टर में क्रांती कारी परिवर्तन ला रहे हैं। हमने Maritime Infrastructure के पूरे इको सिस्टिम को मजबूत करने के लिए लगातार काम किया है। बीते एक दशक में भारत के Major Ports की Capacity डबल हो चुकी है। कंटेनर बेशल्स का जो turnaround time आज से 19 साल पहले 2014 में करीब 42 अवर्स था वो 2023 में 24 अवर्स से 24 गंटे से कम रह गया है। पॉर्ड कनेक्टिविटी को मजबूत करने के लिए हमने हजारों किलोमेटर की नई रोड़ बनाई है। सागरमाला प्रोजेक्ट से भी हमारे कोस्टल एरिया का इंफ्रास्रक्टर मजबूत किया जा रहा है। यह सारे प्रयास, Employment, Generation और Ease of Living को कई गुना बढ़ा रहे हैं। Friends, Sports for Prosperity और Sports for Progress का हमारा वीजन धरातल पर लगातार बढलावला रहा है। लेकिन हमारे काम ने Sports for Productivity के मंत्र को भी आगे बढ़ाया है। Economy की Productivity को बढ़ाने के लिए हमारी सरकार Logistics सेक्टर को भी Effective और Efficient बना रही है। भारत अपने Coastal Shipping मोड का भी आधुरी करन्ट कर रहा है। बीते एक दसक में Coastal Cargo का Traffic दो गुना हो गया है। और इससे लोगों को एक Cost Effective Logistics Option भी मिल रहा है। भारत में Inland Waterways की विकास से भी बड़ा बडलाव आ रहा है। पिछले दसक में National Waterways की Cargo Handling उसमें करीब चार गुना ग्रोथ देखने को मिली है। हमारे प्रयासों से बीते नव पर्षों में Logistics Performance Index में भी भारत की रेटिंग्स बहतर हुई है। साथियों, Shipbuilding और Repair Sector पर भी हमारा बड़ा फोकस है। हमारा स्वदेशी Aircraft Carrier INS Vikrant भारत की ख्षमता और भारत के सामर्थ का प्रमाण है। अगले तशकों में भारत दुनिया के Top 5 Shipbuilding Nations में से एक होने जा रहा है। हमारा मंत्र है Make in India, Make for World, Maritime Crusters के विकास के जरिये। हम Shipbuilding stakeholders को एक साथ लाने के integrated approach पर काम कर रहे हैं। हम आने वाले वक्त में देश में कई स्थानों पर Shipbuilding और repair centers विक्सित करने वाले हैं। Ship recycling के क्षेतर में भारत पहले ही globally दूसरे स्थान पर है। अपने major ports को carbon neutral बनाने के लिए भारत maritime sector में net zero strategy पर भी काम कर रहा है। हम एक ऐसे भविश की और से बढ़ रहे हैं जहां blue economy green planet बनने का माध्यम होगी। Friends, दुनिया के बड़े बड़े maritime operators भारत आएं। भारत से ही operate करें। इसके लिए भी भारत में तेजी से काम हो रहा है। गुजरात के आदुनिक gift city ने ship leasing को एक प्रमूक financial service के तौर पर launch किया है। Gift IFSC द्वारा ship leasing कमपनियों को अनेक तरह की छूड़ भी दी जा रही है। मुझे खुशी है कि दुनिया की चार global ship leasing companies gift IFSC के साथ register भी करा चुकी है। मैं इस summit में आई अन्य ship leasing company से भी gift IFSC के साथ जुनने का आवान करूँगा। साथियों भारत के पास विशाल coastline है। मजबूत riverine ecosystem और reach cultural heritage है। ये एक साथ मिलकर maritime tourism की एक नई संभावना पैदा करते हैं। भारत में मौजूत करीब 5000 साल पुराना लोथल डॉक्यार्ड एक विश्व विरासत है। एक तरह से लोथल cradle of shipping है। इस world heritage को संवरक्षित करने के लिए लोथल में National Maritime Heritage Complex भी बनाया जा रहा है। मुंबई से लोथल बहुत दूर रही है। मेरा आपसे आग्रह है कि आप एक बार लोथल भी विजिक करने जुरूर जाए। Friends, Maritime Tourism को बढ़ाने के लिए हमने विश्व की सबसे बड़ी River Cruise Service की शुरुवाद भी की है। भारत अपने अलग-अलग कोट्स पर इससे जुड़े कई प्रोजेक्स पर काम कर रहा है। मुंबई में नया इंटरनेशनल क्रूज टर्मिनल बनाये जा रहा है। इसी साल हमने विशागा पतनम और चिन्ने में भी ऐसे मोडन क्रूज टर्मिनल बनाये हैं। भारत अपने state of the art infrastructure के जरिये ग्लोबल क्रूज हब बने की और कदम बढ़ा रहा है। साथियों भारत उन चुनिंदा देशों में से एक हैं जिनके पास development, demography, democracy और निमान का ऐसा combination है। ऐसे वक्त मैं जब भारत 2047 तक विख्षिद भारत होने के लक्ष पर आगे बढ़ रहा है। आपके लिए यह सुनहरा मोका है। मैं विश्व भरके आप सभी निवेशकों को फिर आमंत्रित करता हूं कि आप भारत आएं और विकास के रास्ते पर हमारे साथ मिलकर चलेंगे। हम साथ चलेंगे, हम साथ साथ मिलकर के नया भविश्य भी बनाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।